मातारा ने कीज़े सुबह की सुरुवात हो चुकी है और मैं आ गई अपने छत पर ये देखिए मैंने गमले में कुछ बौधे लगा रखे हैं कितना सुन्दर सुन्दर फूल खिले हुए हैं ये कनेर का फूल है और वो बुड़हल का है ये दो तीन पौधे मैंने लगा रख करके बहुत ही सुन्दर लग रहा है और बरसात में तो पौधे जब धूल जाते हैं तो और भी अच्छे लगते हैं ये देखिए कितने सुन्दर लग रहे हैं पौधे मैं छत पर आ गई हूँ और रात में बारिश होई थी तो कुछ पानी कठे हो गए हैं यहां पर लेकिन दिरे दिरे निकल जाएंगे और सुबह का समय बहुत ही अच्छा लगता है चत्पा थोड़ी सी में आई देव में देखने के लिए कि देखें फूल खिले हैं कि नहीं भगवान जी को चढ़ाने के लिए वैसे मैंने माली लगा रखे हैं लेकिन अभी कोरोना के वज़े से माली को मना किया है इसलिए फूल की जरुरत पड़ती है और इधर देखिए मैंने अजमाईन के पौधे लगाए हैं और इधर तुलसी जी के पौधे हैं रात में बारिश हुई थी जिसकी वज़े से कुछ जो सूखी पत्तियां थी वो जमीन पर नीजे गिर गई हैं देख सब तो लगा ही रहता है सुबह उठिए डिनर लंच सब यही सब दिमाग में आने लगता है क्या खाना है क्या बनाना और यह भी खाने के तलाश में ही इधर उदर अपना दोड़ रही है मेरे छट से दूसरे एक छट पर चली गई इक शायद वहां कुछ मिल जाए खाने को तो कुछ इस तरह से है सुबह कर शम है और अब मैं जा रही हो नीचे चलिए आप लोग भी अब मैं आ गई अपने किचन के पास हम हाउस वाइफ की तो यही सब दिन चर रहा है सुबह उठिए विर फास्ट लंच और सामको नास्ते की फिर डिनर की इसे सब के तयारे करिए सोचती रहिए मन में कब क्या बनाना है तो यह देखे सिलवट्टा है देशी स्टाइल पीछने का तरीका सिलवट्टा सभी घरों में होता है हम इंडियन के पास तो जरूर ही होता है तो मैंने भी रखा है कभी कभारी इसकी ज़रत लगती है हालांकि मिक्सीक में सारे काम हो सुबह की ब्रेखफास्ट की तैयारी होगी भगवान जी लोग जमनाद हो लिए हैं बैठे हैं कितने अच्छे लग रहे हैं और यह जो फूल चट पर खिले हुए हैं उन्ही फूलों को मैंने भगवान जी को समर्पित किया है और यह फूल काम आ जाते हैं अपने घर में ल पूहा की रेसिपी तो मैंने शेयर की है पिछली वीडियो में लेकिन मुझे लगा चलिए आज फिर से आप लोगों को दिखा देती हूं तो यह मैं बना रही हूं पूहा पूहा सुबह के लिए बहुत यह अच्छा नास्ता होता है और यह जल्दी से बन भी जाता है और प अच्छे यलू को ही डाला है छोटे छोटे फिस में खट करके और यह डाल दिया हल्दी नमक और इसको चला दोंगी अच्छे से ताकि अच्छे से तरीके से मिक्स हो जाए फिर इसमें डाल दोंगी मैं थोड़े से पानी ताकि यह अच्छी तरीके से पक जाए और इसको अ आलू छोटो से कटे हुए है तो chunk जाएंगे और यह इन्डक्षन पर छलती हूज और ग्रैस पर भी चल sus अब कि जो चीनी है वह mi llt हो जाए् और उसके बाद फिर माझ पोहा डालोंगी इसमें पोहा को मैंने पहले ही दो करके रखा हुआ था और अब मैं इसमें थोड़े से लेमन जूस डालोंगी लेमन जूस डालने से थोड़ा खटा पना जाता है खाने बहुत ही अच्छा लगता है पोहा और इसको मिला दोंगी अब इसमें मैं डाल दोंगी डाल सकते हैं, तो मैंने इसको थोड़े से डब्बो में स्टोर करके रखा हुआ है, और ये देखे बन गया पुहा, पीचे आप लोग भी नास्ता करिए, खिले खिले पुहे बने हुए हैं, और इधर मैं लंच की तैयारी भी कर रही हूं साथ साथ में, तो आज मैं बनाने ज मसाला है, इसको पहले से ही बना करके रखी हूँ, और इसको इसमें फिल कर दूँगी, बीच में चीरा लगाया है, साइड में भी जाकू से चीरा लगा दिया था, और ये देखे आलू को इस तरीकी से काट करके रखा हुआ है, एक आलू को टू पार्ट में कटा है, बीचो लिया है अंदर कीड़े नहीं है अच्छा वेगन है तो अब इसमें फिलिंग स्टार्ट हो गई और इस तरीके से सारे वेगन में मसालों को फिल कर लूँगी यह कलोजी के मसाला पहले से ही बना करके रखा हुए जब बनाने की जरौत होती है कलोजी हमें किसी भी चीज की कलो इसमें कर्स करके डाल सकता हैं अम्चुड झालती हं और चिलिघ्ड डालती है यह तीन-चा चीज़ों को और अट करती हूं बाकि तो मसालों को सुखे मसालों को पहले से ही मिक्सी में फीच कर के रखा हुआ है और यह देखिए मसालों को इस तरीके से फिल कर दिया है और इस तरीके से सारे वैगन को मैंने कड़ाही में रख दिया, और फ्लेम को लो मीडियम ही रखा हुया है, क्योंकि शुरू-शुरू में तो लो मीडियम ही रखना है, नहीं तो वैगन जल जाएंगे, इसलिए शुरू-शुरू में लो मीडियम ही रखना, इस तरीके से सारे आल को उपर उपर रखर कर दिया है और इस तरीके से अब कलोजी का मसाला उपर से मैं छुड़क दोंगी सारे आलों उपर ये पकने के बाद अपने आप मिक्स हो जाते हैं आलों के उपर अच्छी कोटिंग हो जाती है क्योंकि जो बैगन के अंदर मैंने फिल की हुए मसाले वो मसाले सारे सबजियों में अच्छे से मिल जाता है ये देकि पकर से तयार हो गया है और ये ठाना देसी ध्यार है लंच तयार है आप लोग भी खाया और बताये कैसा बनां हुआ ये रσα अभी मैंने बनाया है और अगले वेडियों मिलते हैं तब तक बाब बाय झाल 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 झाल